तो नमस्कार मेरे हम उम्र मित्रों और मेरे बड़ों को प्रणाम। देखिए, अभी हम बात करने जा रहे हैं हिंदी कोर पेपर 4 यानी कि second semester BA Hindi core paper 4 का, ठीक। तो आइए जानते हैं कि पेपर किस प्रकार का पूछा जाता है, क्वेश्चन पेपर, ठीक। और यहाँ पे आपको कितने घंटे समय दिया जाता है, किस प्रकार को लिखना होगा आपको, सारा कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो डिटेल में जानते हैं, आइए शुरू करते हैं बिना टाइम गवाए। देखिए, टाइम आपको एग्जाम में 3 घंटे का दिया जाता है, फुल मार्क्स आपके 80 होते हैं, ठीक। हिंदी BA semester 2 का कोर पेपर 4 है यह, और एग्जाम हुई है इसकी, ये जो एग्जाम हुआ है यह हुआ था फरवरी 2021 में। तो जितने भी क्वेश्चन हो सकते हैं ना, मैं दोस्तों से जितना मांग सका, अपने छोटों से बड़ों से, सभी से मैं क्वेश्चन ले करके आपको देता हूँ। देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन आपको 3 ग्रुप में बटा है, group A, group B, group C. Hindi में बोले तो खंड ए, खंड बी और खंड ग, ठीक। देखिए, सभी बनाना अनिवार्य है, अनिवार्य को इंग्लिश में कंपलसरी बोलते हैं। देखिए, आपको सबसे पहले यहाँ पे 10 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए हैं और प्रत्येक क्वेश्चन आपको 2 मार्क्स के होते हैं, यानी कि 20 मार्क्स आपको ऑब्जेक्टिव यानी कि मिल जाते हैं। यहाँ पे इसका उत्तर आप हो सके तो शॉर्ट में ही दीजिए, बिल्कुल शॉर्ट में, एक शब्द एक लाइन या फिर ज़्यादा से ज़्यादा 2 लाइन, इससे ज़्यादा नहीं जाइए। 2 अंक का क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन क्या है, कर्मवीर कविता की रचना है। कर्मवीर कविता रचना है किसकी, यानी कर्मवीर कविता किसने लिखी है, सिंपल सी बात, कवि के नाम लिख दीजिए, ठीक। सोहन लाल द्विवेदी जो हैं रचनाकार, किस काल के रचनाकार हैं? सोहन लाल द्विवेदी किस काल के रचनाकार है बता दीजिए, रीति काल के हैं या मध्य काल के हैं, ठीक ना। हिंदी साहित्य आप पढ़ते हैं, काफ़ी एक्सपर्ट होंगे यार। ग नंबर क्या है, द्विवेदी युग के दो प्रमुख कवि के नाम बताइए। द्विवेदी युग के दो प्रमुख कवि कौन कौन थे, उनके नाम लिख दीजिए यहाँ, ठीक। उसके बाद घ नंबर क्वेश्चन क्या है, भारतेंदु युग, भारतेंदु युग का काल बताएं, इनका टाइम बताना है कि कितने से कितने समय तक भारतेंदु काल समय चला था, ठीक। उसके बाद अंगा नंबर में यानी कि पांचवा क्वेश्चन, पुष्प की अभिलाषा किसकी रचना है? पुष्प की अभिलाषा एक रचना है, तो यह किस लेखक या किस कवि द्वारा लिखा गया है, उसको आपको लिख देना है, उन कवि का नाम, ठीक। चार नंबर में क्या है, मैथिली शरण गुप्त की दो काव्य रचनाओं के नाम लिखे। मैथिली शरण जो गुप्त हैं काफ़ी फेमस थे, ठीक ना, रचनाकार, इनकी किन्हीं दो काव्य रचनाओं का नाम लिखना है। एकता किसकी रचना है, एकता यह जो रचना लिखी है किसने लिखी है, लेखक, ठीक है ना, नाम बता दीजिए। छह नंबर हो गया। ज नंबर देखिए, राम नरेश त्रिपाठी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? राम नरेश त्रिपाठी थे, इनका जन्म कब हुआ और किस स्थान पर हुआ आपको बताना है। झ नंबर देखिए, हरिओध को आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस काल का रचना मानते हैं? जो आचार्य रामचरण शुक्ल हैं, ठीक ना, आचार्य रामचरण रामचंद्र शुक्ल जी हरिओध को किस काल की रचना मानते हैं, हिंदी साहित्य के किस काल की रचना को मानते हैं? तो आपको काल लिखना है, उस काल का नाम। उसके बाद यह नंबर में क्या है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार हिंदी साहित्य के काल का निर्धारण मुख्य आधार क्या होना चाहिए? फिर से मैं एक बार रिवीजन करूंगा, इसको रिपीट करूंगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार हिंदी साहित्य के काल निर्धारण का मुख्य एक आधार क्या है, उस आधार को आपको लिखना है। ठीक, यहाँ तक आपके 20 मार्क्स हो गए। अब बचता है हमारा 60 मार्क्स, तो ग्रुप बी और ग्रुप सी में 60 मार्क्स कंप्लीट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे है 20 मार्क्स, यानी कि हमारा 40 मार्क्स हो गए। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि एक क्वेश्चन 10 मार्क्स का है, आपको दो क्वेश्चन बनाने हैं, 20 मार्क्स मिलेंगे, लेकिन 20 नहीं मिलेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा 30 ही मिलेंगे, इससे ज़्यादा नहीं ही मिल, तीस बोलते हैं। यहाँ पे आपको 15 से 16 मार्क्स मिलेंगे मैक्सिमम, इससे हाईएस्ट किसी का नहीं जाएगा, पक्का बता रहा हूँ। देखिए राष्ट्रीय काव्य धारा की किसी दो का ही उत्तर देना है, ठीक ना। यहाँ पे आपको कितने क्वेश्चन दिए हैं, पाँच, चार क्वेश्चन दिए हैं, चार में से किसी दो का ही उत्तर लिखना है। पहला क्या है, राष्ट्रीय काव्य धारा की प्रमुख विशेषताओं का संक्षिप्त परिचय दें। काव्य धारा है, इनका संक्षिप्त परिचय देना है केवल दो पेज में। दो पेज में हम बोले तो 125 शब्दों में दे सकते हैं इसका उत्तर आप, ठीक। उसके बाद 125 शब्दों से 150 शब्द के बीच दे दीजिएगा। राम नरेश त्रिपाठी के व्यक्तित्व और कृतित्व पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए कि उनका व्यक्तित्व किस प्रकार का था और उनकी कृतियां जो लिख, लिखा करते थे वे किस प्रकार की थी, ठीक। राम नरेश त्रिपाठी। उसके बाद आता है ग नंबर, पुष्प की अभिलाषा। ये इसमें तो दो क्वेश्चन आ गए। पुष्प की अभिलाषा का मुख्य भाव स्पष्ट करें। ये जो पुष्प की अभिलाषा है रचना, यह काफ़ी फेमस है। इसकी जो है आपको मुख्य भाव को बता देना है कि यह मेन रूप से क्या कहना चाहता है, ठीक। घ नंबर में क्या है, भरतेंदु युग पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखने। जो भरतेंदु युग था इसकी क्या विशेषताएं थी, कब से शुरू हुआ, इन सब के बारे में आपको लिखना है। यहाँ तक तो हो गए हमारे चालीस ग्रुप ए और ग्रुप बी मिलाकर, ठीक, बीस बीस करके। अब हमारा ग्रुप सी आता है चालीस मार्क्स का, टोटल हो जाते हैं हमारे अस्सी मार्क्स। यहाँ पे आपको बीस मार्क्स का एक क्वेश्चन यानी कि बीस नंबर का एक प्रश्न मिलता है। आपको दो प्रश्न बनाने हैं, ठीक। आपको चालीस में से मैक्सिमम अगर आप ला पाएंगे तो बत्तीस चौंतीस नंबर तक ला पाएंगे, इससे ज़्यादा आप नहीं ला पाएंगे, ठीक। तो और इसके लिए कैसे लाना है मैं एंड में बताऊंगा। देखिए निम्नलिखित में से किन्हीं दो के उत्तर देना है। पहला क्वेश्चन क्या है, क नंबर, आधुनिक काल की प्रेरक परिस्थितियों पर विचार करें। जो आधुनिक काल की प्रेरक परिस्थिति हैं उनके बारे में आपको लिखनी है। काव्य, राष्ट्रीय काव्य धारा की प्रमुख प्रवृत्ति और रचनाकारों का परिचय दें। ठीक, ये लिख सकते हैं। किसी दो पर ही लिखना है। माखनलाल चतुर्वेदी का साहित्य परिचय दें। उनका साहित्य किस प्रकार था, व्यंग्यात्मक था, आलोचनात्मक था, किस प्रकार का था, आपको बताना है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के व्यक्तित्व और कृतित्व पर प्रकाश डालें। देखिए इस प्रकार का दो क्वेश्चन आ चुका है। तो हिंदी का पेपर क्या ग्रेजुएशन के सभी पेपर इजी होते हैं, काफ़ी इजी होते हैं अगर आप डेली एक घंटा भी समय देते हैं। देखिए आपको उत्तर कैसे लिखना है, जो भी आपको दस मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं उसका उत्तर हो सके तो 150 शब्दों में दे, ठीक, इससे ज़्यादा ना जाए। उसके बाद 20 जो अंक का क्वेश्चन होता है 20 मार्क्स का, उसका ज़्यादा से ज़्यादा तीन सौ, तीन सौ से साढ़े तीन सौ शब्दों में उत्तर दे दे, ठीक। लेकिन आपका आंसर टू द पॉइंट होना चाहिए। अगर आप बोलते हैं कि भाई मुझने तो कुछ नहीं पढ़ा है, ग्रेजुएशन में कुछ नहीं पढ़ा है, तब आपको क्या करना है कि क्वेश्चन को ही उतार देना है एक बार, और आपको उससे संबंधित कुछ भी तो आता होगा ना, कुछ भी तो जानते होंगे ना जी, कुछ कुछ इतना जो आप अट्ठारह उन्नीस बीस साल के हो गए हैं, कुछ तो आता होगा ना, तो बस कुछ भी लिख देना है, कुछ भी लिख देना है दो पेज आपको। और इतना भी नहीं लिख पा रहे हैं तो छोड़ दीजिए बीए करना, आपके बस की ग्रेजुएशन की बात नहीं है, झूठी मैं सलाह नहीं दूंगा, ठीक ना। बात कड़वी होगी लेकिन सच्चाई है। तो फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। और यहाँ पे मैं एक मोटिवेशनल स्पीच दे रहा हूँ एक फोटो के तौर पर, तो देखिए। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे जब भी मैं वीडियो लाता हूँ पूरे दिल खोल के बात करता हूँ, हृदय से बात करता हूँ। Thank you.